मुंबई में Gym करते वक्त एक लड़की की मौत हो गई।
सीधे।
सो, देखा आप सभी लोगों ने कैसे हमारी मीडिया Gym को बदनाम कर रही है बिना साइंटिफिक रीजन जाने बिना बिना प्रॉपर नॉलेज के। Gym को ऐसे बदनाम करना कहाँ तक जायज़ है गाइस, प्लीज मुझे बताएं। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Gaurav Dhingra. चलिए बात करते हैं राजू श्रीवास्तव जी की, जिनकी एज 55 साल थी। एक्टर सूर्यवंशी जिनकी एज थी 45 ईयर्स, और एक मेरे नॉन में थे जिनकी एज थी मात्र 25 ईयर्स। इन तीनों को heart attack आया गाइस। इससे ये पता लगता है कि heart attack का एज से तो कम से कम कुछ लेना देना नहीं है, आपको heart attack किसी भी एज में आ सकता है। तो गाइस इसका सबसे बड़ा एक one of the most reason है, हमें हमारी इंटरनल हेल्थ के बारे में प्रॉपर ढंग से नहीं पता होता। हम प्रॉपर चेकअप नहीं करवाते हैं, रेगुलर चेकअप नहीं करवाते हैं। हम ऊपर से देखते हैं कि हम फिट हैं, Gym जाते हैं, सही है, लेकिन हमें हमारे इंटरनल हेल्थ के बारे में ढंग से नॉलेज नहीं होती है। बात करते हैं गाइस, इसका सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है हमारे आर्टरीज के अंदर प्लेटफॉर्मेशन, यानी कि एक लेयर जमा हो जाना। वो आर्टरीज जो हमारे हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है, प्लेटफॉर्मेशन यानी कि एक लेयर जमा होने का रीज़न हो सकता है बैड कैलेस्ट्रॉल। वो कैलेस्ट्रॉल जो हमारे आर्टरीज में जमा हो जाता है, या फिर आपके ब्लड वेसल्स में इन्फ्लामेशन का होना भी एक रीज़न हो सकता है। इन्फ्लामेशन होने के रीज़न है poor lifestyle, lack of physical activity, या बहुत अधिक समय से आप स्ट्रेस में हैं, पुअर डाइट यानी कि आप बहुत अधिक फूड कंज्यूम करते हैं, या आप अल्कोहल अधिक कंज्यूम करते हैं, या एक्सेट्रा। जब भी हम कोई physical activity करते हैं हमारा हार्ट रेट बढ़ता है, हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ता है, बट कभी-कभी उस प्लेक के अंदर एक रैप्चर जमा हो जाता है जिसकी वजह से हमारा आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज हो जाती है और उस जगह पर एक क्लोट जमा हो जाता है। जब भी हम कोई physical activity करते हैं हमें अधिक ब्लड प्रेशर की, एक ब्लड फ्लो की आवश्यकता होती है, बट उस क्लोट की वजह से, उस ब्लॉकेज की वजह से हमें ब्लड फ्लो अच्छे से नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से heart attack होता है। I hope आप सभी लोगों को समझ में आया होगा कि लोग इंटरनली फिट ही नहीं होते हैं और वो Gym जाना स्टार्ट कर देते हैं।
आप सभी लोगों को अपना इंटरनल चेकअप करवाना चाहिए और देखना चाहिए कि आप किसी physical activity के लिए फिट हैं भी या नहीं। स्पेशली उन लोगों को ध्यान देना चाहिए जिन्हें हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है या जिनकी फैमिली बैकग्राउंड है हार्ट की प्रॉब्लम से रिलेटेड। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप डर के मारे घर बैठ जाएं और कोई physical activity ही ना करें। बट हाँ, आपको अपना इंटरनल चेकअप जरूर करवाना चाहिए और वो लोग जो रेगुलर Gym जा रहे हैं उन्हें भी साल में कम से कम तीन बार अपना इंटरनल चेकअप जरूर करवाना चाहिए। बट फॉर श्योर आपकी इंटरनल हेल्थ का सही ना होना is a reason for heart attack, not the gym. और हाँ, आजकल के लोगों की एक और प्रॉब्लम है, वो है शॉर्टकट। जल्दी बॉडी बनाने के चक्कर में लोग स्टेरॉइड्स का यूज करते हैं, अब्यूजली यूज करते हैं। उन्हें जल्दी रिजल्ट चाहिए, जल्दी बॉडी बनानी है। उन्हें बहुत से लोग ये कहते हैं कि स्टेरॉइड से कुछ नहीं होता, बॉडी से वॉश आउट हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। बट नो गाइस, आपको श्योरली इससे प्रॉब्लम आती है। जो लोग स्टेरॉइड यूज करते हैं उन्हें heart attack आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। से लोगों का ये प्रोफेशन होता है bodybuilding, उनकी बात अलग है, उन्हें यूज करने पड़ते हैं। बट बहुत से लोग सिर्फ देखा देखी में कि हमारी अच्छी फिजिक हो, इम्प्रेस करने के लिए देखा देखी में स्टेरॉइड यूज करते हैं। तो I will say stop using steroids. इससे आपको किडनी फेलियर भी हो सकता है, heart attack भी हो सकता है और भी बहुत सी बीमारियां हो सकती हैं। आप अपनी प्रॉपर गाइडेंस में, अपनी अच्छी ट्रेनिंग में नेचुरली ट्रेन कीजिए, अच्छी डाइट रखिए, आपको थोड़ा लेट मिलेगा रिजल्ट, बट फॉर श्योर एक नेचुरल अच्छी बॉडी भी बनाई जा सकती है। आपने Gym में ऐसे भी बहुत से लोग देखे होंगे जो सीधा आएंगे, ना स्ट्रेचिंग करेंगे ना वार्म अप करेंगे, सीधा दस से बारह की स्पीड पे ट्रेडमिल पे रनिंग स्टार्ट कर देंगे। तो गाइज उनसे मेरा एक क्वेश्चन है कि आपने कभी कार ड्राइव करी है कि आप सीधा फिफ्थ गियर लगा के सौ की स्पीड में गाड़ी भगा सकते हैं? नहीं ना, आपको पहले गाड़ी स्टार्ट करनी है, फर्स्ट गियर लगाना है, हल्की स्पीड रखनी है, जैसे स्पीड बढ़ाएंगे आपका गियर बढ़ेगा, फिर स्पीड बढ़ेगी। एक प्रोसेस होता है गाइस। Gym में भी हमें एक प्रोसेस को फॉलो करना है, हमें स्ट्रेचिंग करनी है, वार्म अप करनी है, जितना आप उठा सकते हैं उसके हिसाब से आपको वेट उठाना है, देखा देखी में नहीं उठाना है। किसी की उम्र बीस साल है गाइस, किसी की चालीस है, तो किसी की साठ साल है, किसी को अभी एक महीना हुआ है, किसी को एक साल हुआ है, तो किसी को पाँच साल हो गए Gym करते हुए। आपको देखा देखी में वेट लिफ्टिंग नहीं करनी है, ठीक है। और आपको workout करने के बाद अपनी बॉडी को कूल डाउन भी करना है और आपको अपनी डाइट का, अपनी स्लीप का, अपने स्ट्रेस लेवल का सबका ध्यान रखना है। हम स्ट्रेस को नज़रअंदाज करते हैं, आपको ये नहीं पता कि स्ट्रेस की वजह से सबसे ज़्यादा इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में heart attack आते हैं। गाइस आपको स्ट्रेस फ्री लाइफ जीनी है। I know guys आज के टाइम में स्ट्रेस फ्री लाइफ जीना बहुत मुश्किल है, बट गाइस उसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, सॉफ्ट म्यूजिक सुन सकते हैं, या उन लोगों के साथ मिलिए जो आपको खुशी देते हैं, हैप्पीनेस देते हैं, और जो आपको नेगेटिव देते हैं उनसे दूर रहिए।
सो आई होप गाइस मैं आपको क्लियर कर पाया हूं कि आजकल लोगों को heart attack क्यों ज़्यादा आ रहे हैं। प्लीज़ आप उन लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, उन पेरेंट्स के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए जो अपने बच्चों को Gym जाने से मना कर रहे हैं कि Gym जाने से heart attack आते हैं। उन्हें इन्फॉर्मेशन दीजिए कि Gym जाने से नहीं, इंटरनल हेल्थ की वजह से, आपकी इंटरनल हेल्थ सही नहीं है, इसकी वजह से heart attack आते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई है तो अभी के अभी लाइक कर दें, प्लीज़ शेयर करें, comment करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and Radhe Radhe.